दोस्तों, आज का episode शुरू होता है जहां पर दिखाया जाता है कि कैसे अनुज छोटी को समझाने का प्रयास कर रहा है। अनुज कह रहा होता है कि वह छोटी के बिना एक दिन भी नहीं रह सकता। छोटी anupamaa की ओर अपनी मदद के लिए देखती है, जिस पर anupamaa यह महसूस कर पा रही है, लेकिन उसे नहीं पता कि वह अनुज से क्या कहे। फिर अनुज छोटी से पूछता है कि वह किसके साथ रहना चाहती है और क्या माया के साथ इधर रहने के बजाय उन्हें ऐसा पीछे छोड़कर जाना ठीक है, जिस पर छोटी anupamaa की तरफ देखती है और कहती है कि वह उनसे ज़्यादा प्यार माया से करती है और उसी के साथ रहना चाहती है। यह बात सुनकर अनुज चौंक जाता है और वह छोटी से पूछता है कि क्या वह उसकी भावनाओं को बिल्कुल भी नहीं वैल्यू करती, लेकिन anupamaa उसे और कुछ आगे कहने से रोक देती है। anupamaa अनुज से कहती है कि वह माया के साथ जाने की उसकी पसंद पर कोई आपत्ति नहीं करेंगे और उसकी खुशी में ही खुश है। अनुज के पास बोलने के लिए अब कुछ भी नहीं बचा, क्योंकि वह भी anupamaa की बात पर स्वीकृति दे देता है और अब वह देख रहा है कि अनु अब उससे दूर जा रही है। इसी के साथ episode यहीं।